Welcome to our channel Knowledge with Facts. Dear friends, आज हम आपके बीच में फिर से एक नए वीडियो के साथ उपस्थित हुए हैं जो कि हमारा विज्ञान से संबंधित है। जैसे कि हमने पहले ही वीडियोस में आपको बताया है कि विज्ञान एक ऐसा टॉपिक है जो आने वाली दो परीक्षाओं में, खासकर ग्रुप डी और एनटीपीसी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो उसी इम्पोर्टेंसी को देखते हुए हमने जो आज का ये वीडियो बनाया है वह बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों से भरा हुआ है। इस वीडियो को हमने चार भागों में बांटा हुआ है जो हर एक एक line exam point of view से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इसे आप पूरे वीडियो को आप बहुत ही गौर से देखिएगा, क्योंकि इस पूरे वीडियो में मेरे हिसाब से कम से कम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की अगर बात करें तो कम से कम मेरे हिसाब से कम से कम तीस पैंतीस क्वेश्चंस आपको जरूर देखने को मिल जाएंगे। अगर इस छोटे से वीडियो में इस पूरे होने वाले एग्जाम्स में अगर हमारा एक भी नंबर का क्वेश्चन अगर फंसता है तो हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। तो बिना समय गवाए हुए हम अपने वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं, क्योंकि आज का जो ये सेशन है वो बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है सभी विद्यार्थियों के लिए। तो इसे गौर से देखिएगा और एक एक चीज़ को आप समझने की कोशिश करिएगा, और जो चीज़ें ना समझ में आए एक बार दो बार आप उसे नोट करिएगा तो आपको यह पूरा बहुत ही आसानी से अच्छी तरह से याद हो जाएगा। इस पूरे वीडियो को हमने चार भागों में बांटा हुआ है। पहला हमारा पार्ट है रोगों से प्रभावित होने वाले अंग, ठीक है। उसके बाद दूसरा जो हमारा पार्ट है प्रमुख रोग एवं संबंधित टीके। उसके बाद तीसरा हमारा पार्ट है जीवधारियों के वैज्ञानिक नाम, और चौथा हमारा पार्ट है हमारा कुछ सामान्य पदार्थों के pH मान। pH मान एग्जाम्स में अधिकतर पूछे जाते हैं कि मूत्र का pH मान क्या होता है, जल का pH मान क्या होता है, समुद्री जल का pH मान क्या होता है। तो उसी को देखते हुए मुझे जो इम्पोर्टेंट्स लगे कि इसके मान अधिकतर एग्जाम्स में रिपीट हो रहे हैं उसको हमने यहाँ पे रखने की कोशिश की है। तो ये पूरे वीडियो में किसी भी चीज़ को कहीं भी किसी भी एंगल से स्किप करने लायक नहीं है, तो इसलिए आप पूरे वीडियो में बने रहिएगा और एक एक चीज़ को आप समझने की कोशिश करिएगा। तो आइए हम सबसे पहले चलते हैं रोगों से प्रभावित होने वाले अंग। पूरे वीडियो में जो हमारा पहला पार्ट है वह है हमारा रोगों से प्रभावित होने वाले अंग, ठीक है। इसमें सबसे पहला सबसे पहला जो पॉइंट है हमारा निमोनिया ट्यूबरकुलोसिस। ट्यूबरकुलोसिस क्या है? ट्यूबरकुलोसिस को शॉर्ट में हम टीबी कहते हैं, ठीक है। ट्यूबरकुलोसिस ट्यूबरकुलोसिस को हम शॉर्ट में टीबी कहते हैं और उसका हिंदी नाम है हमारा क्षय रोग। निमोनिया ट्यूबरकुलोसिस क्षय रोग को अगर किसी को हो जाता है, जैसे किसी व्यक्ति को निमोनिया ट्यूबरकुलोसिस क्षय रोग या रोग या इनमें से किसी रोग से अगर वह इन्फेक्टेड हो जाता है तो इससे शरीर का कौन सा भाग इन्फेक्टेड होगा, तो इसका जवाब है हमारा फेफड़ा, ठीक है। उसके बाद वाले पॉइंट पे जब हम आगे बढ़ते हैं तो ब्रोंकाइटिस, कुकुर खांसी, दमा।
ये जो तीन रोग हैं, ब्रोंकाइटिस, कुकुर खांसी और दमा, इन तीनों से भी हमारा फेफड़ा ही डिस्टर्ब होता है। ठीक है, उसके बाद वाले पॉइंट पे जब हम आगे बढ़ते हैं तो हैजा, टाइफाइड, पेचिस और डायरिया। हैजा, हैजा हिंदी नाम है किसका? कालरा का। कालरे को हम हैजा कहते हैं। हैजा, टाइफाइड, पेचिस और डायरिया से हमारा शरीर के, हमारे शरीर का कौन सा भाग डिस्टर्ब होता है? तो वह है हमारा आंत। ठीक है, अब उसके बाद वाले पॉइंट पे हम आगे जब चलते हैं तो पोलियो, रेबीज, मिर्गी और टिटनेस। पोलियो, रेबीज और मिर्गी, टिटनेस, इन चार रोगों से शरीर का कौन सा भाग डिस्टर्ब होता है? तो वह है हमारा तंत्रिका तंत्र। इसे आप ध्यान रखिएगा क्योंकि ये जितने भी इस बोर्ड पे जो जो भी चीज़ें लिखी गई हैं वह एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो कोई भी चीज़ यहाँ पे स्किप करने लायक नहीं है। इसे आप ध्यान से देखिएगा और समझने की कोशिश करिएगा कि हर एक लाइन का क्या मतलब होता है, हर एक लाइन का कौन सा उत्तर होगा, इसे आप पूरी तरह से समझने की कोशिश करिएगा। तो ठीक है, उसके बाद वाले पॉइंट पे जब हम आगे बढ़ते हैं तो स्कर्वी और पायरिया। पायरिया जिसमें से बहुत सारे बच्चे जानते होंगे कि पायरिया हमारा मसूड़ों से संबंधित रोग है, तो उसी तरह स्कर्वी और पायरिया जो है हमारा मसूड़ों से संबंधित है। इसका मतलब हुआ कि स्कर्वी और पायरिया से अगर कोई व्यक्ति ग्रसित होता है, इस रोग से ग्रसित होता है, तो उसके मसूड़े प्रभावित होते हैं। ठीक है, उसके बाद वाले पॉइंट पे हम देखते हैं कि हेपाटाइटिस और पीलिया। हेपाटाइटिस और पीलिया अगर ये दो रोग हो जाते हैं किसी भी व्यक्ति को तो इससे हमारा यकृत डिस्टर्ब हो जाता है या प्रभावित हो जाता है। कोढ़ अगर किसी व्यक्ति को हो जाता है तो इससे हमारा तंत्रिका तंत्र प्रभावित हो जाता है। प्लेग, प्लेग क्या है? प्लेग के बारे में आपने जानते होंगे, बहुत सारे बच्चे इसके बारे में जानते होंगे। तो प्लेग, प्लेग है हमारा, प्लेग एक रोग है जिससे हमारा शरीर का लाल रक्त कणिकाएँ पूरी तरह से प्रभावित हो जाती हैं। ठीक है, उसके बाद वाले पॉइंट पे जब हम आगे बढ़ते हैं तो मलेरिया, मलेरिया, मलेरिया बहुत सारे बच्चे जानते होंगे कि मलेरिया क्या है, मलेरिया किसकी वजह से होता है। फिलहाल मलेरिया, अगर कोई व्यक्ति मलेरिया से ग्रसित हो जाता है तो उससे लाल रक्त कणिकाओं के साथ साथ उसकी तिल्ली प्रभावित हो जाती है। ठीक है, उसके बाद वाले पॉइंट पे जब हम आगे बढ़ते हैं तो मधुमेह, मधुमेह, मधुमेह को हम शुगर कहते हैं। शुगर जो डायबिटीज़, शुगर को हम डायबिटीज़ भी कहते हैं। डायबिटीज़ अगर किसी व्यक्ति को हो जाता है तो उससे हमारा अग्नाशय प्रभावित हो जाता है। ठीक है, उसके बाद वाले पॉइंट पे जब हम आगे बढ़ते हैं तो ग्वाइटर, ग्वाइटर, ग्वाइटर को हम घेंगा कहते हैं। ठीक है, ग्वाइटर या घेंगा रोग से अगर कोई ग्रसित हो जाता है तो उससे थायराइड ग्रंथि या हमारा गला प्रभावित हो जाता है। उसके बाद वाले पॉइंट पे जब हम आगे बढ़ते हैं तो ट्रिकोमा, ग्लूकोमा, मायोपिया और रोहा। ठीक है, ट्रेकोमा, ग्लूकोमा, मायोपिया और रोहा अगर किसी, यह चारों रोग अगर किसी व्यक्ति को इन्फेक्टेड होता है, इन चारों में से कोई रोग अगर किसी व्यक्ति को इन्फेक्टेड होता है तो इससे हमारी आंखें प्रभावित हो जाती है, ठीक है। उसके बाद हमारे नेक्स्ट नेक्स्ट वाले पॉइंट पे आता है हमारा एड्स। एड्स से क्या क्या अगर किसी व्यक्ति को एड्स हो जाता है तो इससे शरीर की प्रतिरक्षा तंत्र जो है वो प्रभावित हो जाती है, ठीक है। उसके बाद वाले पॉइंट पे चेचक। चेचक में क्या होता है, अगर किसी व्यक्ति को चेचक हो जाता है तो एक जगह को नहीं प्रभावित करती है या पूरे बॉडी को प्रभावित कर देती है, ठीक है। तो चेचक से हमारा संपूर्ण शरीर, पूरा शरीर चेचक से प्रभावित हो जाता है। तो उसी की श्रृंखला में जब हम आगे बढ़ते हैं तो इन्फ्लुएंजा, इन्फ्लुएंजा एक रोग है। इन्फ्लुएंजा होने पर अगर किसी व्यक्ति को इन्फ्लुएंजा हो जाता है तो इन्फ्लुएंजा होने पर शरीर का कौन सा भाग डिस्टर्ब होता है, तो वह है हमारा श्वास नली। इन्फ्लुएंजा रोग से श्वास नली पूरी तरह प्रभावित हो जाती है, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा खसरा। खसरा, खसरे से जैसे कि खसरा अगर होता है तो खसरे से पूरा शरीर प्रभावित हो जाता है, तो इसका जवाब है हमारा कि पूरा शरीर प्रभावित हो जाता है। उसके बाद आता है डिप्थीरिया एवं अस्थमा। डिप्थीरिया और अस्थमा अगर किसी व्यक्ति को हो जाता है तो उससे शरीर की श्वास नली पूरी तरह प्रभावित हो जाती है। और इसके बाद इस रोग की श्रृंखला में जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है वो आता है हमारा मोनंजाइटिस। अगर कोई व्यक्ति मोनंजाइटिस नामक रोग से ग्रसित होता है तो उससे हमारा मस्तिष्क प्रभावित हो जाता है। ध्यान दीजिएगा, मोनंजाइटिस से हमेशा हमारा मस्तिष्क ही प्रभावित होता है, क्योंकि एग्जाम्स में कई सारे विकल्प दिए होंगे, तो अगर आप पढ़े होंगे अच्छी तरह से कि इसका जवाब क्या होगा तभी आप उत्तर सही दे पाएंगे, अन्यथा इस तरह से सटीक वहाँ पे आंसर रखे होते हैं कि आप अधिकतर कंफ्यूज हो जाएंगे, ठीक है। तो इसे आप ध्यान रखिएगा, मोनंजाइटिस से हमारा हमारा हमेशा मस्तिष्क ही प्रभावित होता है। हर्पीज, हर्पीज नामक रोग से क्या प्रभावित होता है, हमारी त्वचा प्रभावित हो जाती है। उसके बाद वाले पॉइंट पे जो हमारा नेक्स्ट और सबसे अंतिम रोग है वह है हमारा कालाजार। कालाजार से क्या प्रभावित होता है, हमारा अस्थि मज्जा। अस्थि मज्जा को हम अंग्रेजी में क्या कहते हैं, उसे हम बोन मैरो कहते हैं। तो ठीक है, यह पहला जो हमारा इस वीडियो का पार्ट है रोगों से प्रभावित होने वाले अंग, ये यहाँ तक होता है। उसके बाद हमारा दूसरा पार्ट यहाँ पे शुरू होता है जो रिलेटेड है प्रमुख रोग एवं उससे संबंधित टीके। जैसे यहाँ तो रोग हो गया, रोग से प्रभावित अंग हो गया। अब जो प्रमुख रोग हैं और उससे संबंधित कौन-कौन से टीके लगाए जाते हैं इसके बारे में हमारा दूसरा पार्ट है इस वीडियो का, इसे भी आप जरा ध्यान से देखिएगा। टीबी का कौन सा टीका लगाया जाता है, तो टीबी के टीके के लिए हमारा बीसीजी नामक टीका लगाया जाता है, ठीक है। इसे आप ध्यान दीजिएगा कि टीबी के लिए बीसीजी नामक टीका लगाया जाता है। अब डिप्थीरिया एवं टिटनेस, डिप्थीरिया, डिप्थीरिया एक रोग है, टिटनेस भी एक रोग है। इसके लिए कौन सा टीका लगाया जाता है, हमारा डीपीटी नामक टीका लगाया जाता है, ठीक है। एक बार आप फिर से दोहराइएगा कि टीबी के लिए कौन सा टीका लगता है, तो बीसीजी, बीसीजी नामक टीका जो बचपन में ही लग जाता है, जैसे नवजात शिशु जब जन्म लेता है उसी समय यह बीसीजी का टीका उसे लगा दिया जाता है। किस लिए लगाया जाता है, ताकि, ताकि उसे टीबी ना हो। डिप्थीरिया एवं टिटनेस, डिप्थीरिया एवं टिटनेस के बचाव के लिए डीपीटी नामक टीका लगाया जाता है। उसी तरह काली खांसी और कुकुर खांसी जिसे बोलते हैं, काली खांसी और कुकुर खांसी के लिए भी डीपीटी का ही टीका लगाया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट आता है जो है हमारा रोग की श्रृंखला में मप्स एवं खसरा। मप्स और खसरा के लिए जो टीका लगता है उस, उस टीके का नाम है हमारा मम्प्स Vaccine, ठीक है। इसे आप ध्यान दीजिएगा कि मप्स और खसरा के लिए जो टीका लगाया जाता है उसका नाम इसी मप्स से, आप ध्यान दीजिएगा अगर मप्स शब्द आता है तो उसी नाम से यह इसकी Vaccine बनी हुई है, मम्प्स Vaccine, ठीक है। मम्प्स और खसरा के लिए कौन सा टीका लगता है? Mumps vaccine. इसके बाद पोलियो, पोलियो का भी टीका लगता है। टीके के साथ साथ पोलियो की जो ड्राप पिलाई जाती है वो तो अलग चीज़ हो गई, वो पोलियो निवारण के लिए पोलियो की ड्राप चलाई जाती है। लेकिन बचपन में नवजात शिशु को जो पोलियो का टीका लगता है उसे क्या कहते हैं? तो इस, इसके लिए कुछ अलग नहीं है, इसे हम पोलियो का टीका ही कहते हैं, ठीक है। तो पोलियो के लिए कौन सा टीका लगता है? तो पोलियो का टीका लगता है, ठीक है। अब टाइफाइड, टाइफाइड, टाइफाइड के लिए भी जो टीका लगता है उसका नाम है हमारा टीएबी। टीएबी नामक टीका लगाया जाता है किसके लिए? टाइफाइड के लिए। छोटी माता, छोटी माता का जो बचपन में नवजात शिशु को जो छोटी माता को जो टीका लगाया जाता है उसके, उसका नाम है हमारा रूबेला Vaccine. कौन सा टीका लगाया जाता है? Rubella vaccine. किसके लिए लगाया जाता है? छोटी माता नामक जो रोग होता है उससे बचाव के लिए, ठीक है। उसी की श्रृंखला में एक और जो अंतिम इसमें है हमारा जर्मन खसरा, जो एक रोग है हमारा जर्मन खसरा, इसके लिए कौन सा टीका लगाया जाता है? तो यहाँ दो चीज़ें आप ध्यान रखिएगा कि छोटी माता और जर्मन खसरा, ये दोनों रोगों के लिए सिर्फ और सिर्फ एक ही नाम का टीका लगाया जाता है जिसे हम बोलते हैं रूबेला Vaccine, ठीक है। ये यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि छोटी माता और जर्मन खसरा के लिए ये दोनों एक ही नाम के टीके लगाए जाते हैं जिसका नाम है हमारा रूबेला Vaccine. उसी के श्रृंखला में, इस वीडियो की ही श्रृंखला में तीसरा पार्ट जो है हमारा वह है जीवधारियों के वैज्ञानिक नाम। अब देखिए जीवधारियों के वैज्ञानिक नाम ये भी एग्जाम्स में पूछे गए हैं, पिछले रेलवे के एग्जाम्स में तो ध्यान में रखते हुए हमने जो जो इम्पोर्टेंट समझा उस वैज्ञानिक नाम को आपके सामने रखने की कोशिश की है, ताकि आपको अगर एग्जाम में किसी भी तरह का घुमा के फिरा के चाहे जैसे भी क्वेश्चन अगर आपसे पूछे तो आपसे वह क्वेश्चन बच के जाने ना पाए। तो मेरा पूरा विश्वास है कि आपके लिए बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चनों के जो वीडियो आपके बीच में लेके आए हैं आपको बहुत पसंद आएगा। तो यह जीवधारियों के वैज्ञानिक नाम, वैज्ञानिक नाम में हम देखते हैं मनुष्य, जो मानव है जिसे हम मैन कहते हैं, जिसे ह्यूमन कहते हैं। मनुष्य का जो वैज्ञानिक नाम है, Sciencetific name है, वह है हमारा होमो सेपियंस। इसे आप ध्यान रखिएगा, मनुष्य का वैज्ञानिक नाम है हमारा होमोसेपियंस। उसी की श्रृंखला में जो यहाँ महत्वपूर्ण है, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, सिर्फ उन्हीं के बारे में हम यहाँ जानेंगे। देखिए, पढ़ने के लिए तो बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन कोशिश करिए कि फालतू चीज़ें अभी पढ़ने से हम बचें, क्योंकि समय हम लोगों के पास बहुत ज़्यादा नहीं है, इसलिए हम उतना ही पढ़ें जो परीक्षा के दृष्टिकोण से उपयोगी हो। ठीक है, उसी की श्रृंखला में आगे बढ़ते हैं तो मेढक, मेढक का हमारा Sciencetific name है हमारा राना टिग्रिना। ठीक है, मेढक के रासायनिक नाम को हम राना टिग्रिना कहते हैं। उसी की श्रृंखला में जब हम आगे बढ़ते हैं तो बिल्ली, बिल्ली का जो Sciencetific name है हमारा फेलिस डोमेस्टिका। ठीक है, बिल्ली का हमारा जो Sciencetific name है वह है फेलिस डोमेस्टिका। और उसी की श्रृंखला में जब हम आगे बढ़ते हैं अपने चौथे पॉइंट की तरफ तो आता है हमारा कुत्ता, जिसे हम डॉग कहते हैं, लेकिन इसका Sciencetific name है हमारा कैनिस फैमिलिरीज। ठीक है, कुत्ता का वैज्ञानिक नाम है जो है हमारा कैनिस फैमिलिरीज। ठीक है, उसके बाद हम अपने पांचवें पॉइंट पे जब हम आगे बढ़ते हैं तो आता है हमारा गाय, जिसे हम अंग्रेजी में काऊ कहते हैं, लेकिन उसका वैज्ञानिक नाम क्या है हमारा बोस इंडिकस। ठीक है, बॉस इंडिकस को, बॉस इंडिकस किसको कहते हैं? गाय का हमारा वैज्ञानिक नाम है। ठीक है, उसके बाद हमारा आता है मक्खी, जिसे हम बी कहते हैं। बी मतलब मक्खी होता है। अब मक्खी का जो वैज्ञानिक नाम है हमारा मूसा डोमेस्टिका। ठीक है, इसे आप ध्यान रखिएगा, मूसा डोमेस्टिका, क्योंकि यहाँ पे जितने भी नाम दिए गए हैं लगभग एक दूसरे से मिलते जुलते हैं, तो आप इसे थोड़ा ध्यान देके थोड़ा एक दो बार आप इस पर रट लीजिएगा, क्योंकि यह अधिकतर कंफ्यूजन क्रिएट करता है। ठीक है, इसके बाद जो आता है आम, आम का जो वैज्ञानिक नाम है, आम का वैज्ञानिक नाम बहुत सारे बच्चे जानते होंगे आम का वैज्ञानिक नाम क्या है। अगर ना जानते हो तो भी आप जान लीजिए कि आम का वैज्ञानिक नाम है हमारा मैग्नीफेरा इंडिका। आम जिसे हम मैंगो कहते हैं, आम का वैज्ञानिक, आम का वैज्ञानिक नाम है हमारा मैग्नीफेरा इंडिका। अब उसके बाद वाली श्रृंखला पे जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है वो हमारा धान। धान जिसे हम पैडी कहते हैं, पैडी मतलब धान होता है, इसका हमारा वैज्ञानिक नाम है ओरिजा सैटिवा। ठीक है, ओरिजा सैटिवा को हम धान कहते हैं। ओरिजा सैटिवा जो वैज्ञानिक नाम है किसका है? धान का वैज्ञानिक नाम है। गेहूं, गेहूं जिसे हम व्हीट कहते हैं, व्हीट मतलब गेहूं होता है, लेकिन गेहूं का जो हमारा वैज्ञानिक नाम है वह है हमारा ट्रिटिकम एस्टिवम। ठीक है, गेहूं का हमारा वैज्ञानिक नाम है ट्रिटिकम एस्टिवम। ठीक है, उसके बाद हम नेक्स्ट पॉइंट पे चढ़ते हैं जो है हमारा मटर। मटर पी, पी मतलब मटर होता है, लेकिन मटर का जो है हमारा वैज्ञानिक नाम है हमारा पीसम सैटिवम। ठीक है, पीसम सैटिवम को हम मटर कहते हैं। चना, इसके बाद ग्राम, जिसे अंग्रेजी में हम ग्राम कहते हैं, ग्राम मतलब चना होता है, लेकिन चने का जो हमारा वैज्ञानिक नाम है वह है हमारा सीजर एरेटिनम। ठीक है, सीजर एरेटिनम को हम चना कहते हैं। सीजर एरेटिनम किसका वैज्ञानिक नाम है हमारा? चना का। चना को अंग्रेजी में हम ग्राम कहते हैं। ठीक है, उसके बाद हमारे अंतिम पॉइंट पे आता है सरसों।
जिसे हम मुस्टर्ड कहते हैं। सरसों, सरसों का जो वैज्ञानिक नाम है हमारा ब्रैसिका कंपेस्ट्रिस, ठीक है। सरसों का हमारा वैज्ञानिक नाम है ब्रैसिका कंपेस्ट्रिस। उसके बाद हम इसी वीडियो के चौथे और अंतिम पार्ट की ओर बढ़ते हैं, जो है हमारा कुछ सामान्य पदार्थों के pH मान। pH मान, जैसे कि हमने पहले ही वीडियो शुरू होने के पहले ही आपको बताया कि pH मान एग्जाम्स में अधिकतर पूछे जाते हैं, तो इसमें कतई आप लापरवाही मत करिएगा। pH मान में अधिकतर कंफ्यूजन भी होता है, इसे आप रट लीजिएगा। हालांकि हमने पिछले वीडियोज में आपको कुछ चीज़ें रटने से मना की है, लेकिन देखिए कुछ चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो, तो उसे आप एक दो बार लिख लीजिए और एक दो बार लिखने के साथ साथ आप उसे अपने मन में दोहराते रहिए तो आपको वह पूरी तरह से याद हो जाएगा। यहाँ जो pH मान है, यहाँ 10-12 जितने भी pH मान दिए गए हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो इसे आप ज़रा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। शुद्ध जल, सबसे पहला हमारा pH मान में जो हमारे पहले पॉइंट पे है वह हमारा शुद्ध जल। तो शुद्ध जल का pH मान क्या होता है? शुद्ध जल का pH मान हमारा सात होता है, ठीक है। उसी के श्रृंखला में जब हम अगले पॉइंट पे बढ़ते हैं तो सिरका, जिसे विनेगर कहते हैं, सिरका, सिरका का हमारा pH मान होता है 2.4, ठीक है। सिरका का pH मान 2.4 होता है। शराब, जिसे हम वाइन कहते हैं, वाइन का जो pH मान है हमारा 2.8। देखिए pH मान को आप बहुत ही ध्यान से अच्छी तरह से अपने दिमाग में सेट कर लीजिए, क्योंकि pH मान में अधिकतर कंफ्यूजन होता है। उसके बाद जब हम आगे बढ़ते हैं तो हमारा दूध आता है। अब दूध का pH मान, दूध का pH मान हमारा होता है 6.4, ठीक है। दूध का pH मान 6.4। और समुद्री जल, समुद्री जल का pH मान क्या होता है? समुद्री जल का pH मान हमारा होता है हमारा 8.4। समुद्री जल का pH मान 8.4 होता है। उसके बाद हम लार, जो मुंह में हमारे लार होता है, इसका pH मान होता है हमारा 6.5, ठीक है। लार का pH मान 6.5। और उसके बाद वाले श्रृंखला पे हमारा आता है मूत्र, जिसे यूरिन कहते हैं। यूरिन का pH मान क्या होता है? यूरिन का pH मान हमारा होता है 6, ठीक है। यूरिन का pH मान 6 होता है। उसके बाद हमारा आता है ब्लड, जिसे हम रक्त कहते हैं। रक्त का pH मान 7.4 होता है, लगभग साढ़े सात। रक्त का pH मान 7.4 होता है। नींबू, जिसे हम लेमन कहते हैं, लेमन का pH मान हो गया 2.2, ठीक है। नींबू का pH मान 2.2 हो गया। उसके बाद आता है हमारा कॉफ़ी। कॉफ़ी का pH मान, कॉफ़ी का pH मान जो है हमारा 4.5 से लेकर 5.5 के बीच में होता है। किसका pH मान? कॉफ़ी का pH मान 4.5 से लेकर 5.5 के बीच में होता है। उसके बाद आता है हमारा बियर, जिसे बियर, देखिए बियर और शराब दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, क्योंकि यहाँ पे देखिए शराब का pH मान है 2.8, लेकिन बियर का जो हमारा pH मान है 4.0 से लेकर 5.0 तक, ठीक है। उसके बाद हमारा अंतिम में आता है टमाटर जूस, टोमेटो जूस, जिसका pH मान है 4.5 से लेके 5.5। जो सारी चीज़ें आपको यहाँ जो बताई गए हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसका आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो आइए हम इस पूरे वीडियो को एक बार फिर से दोहराते हैं ताकि, ताकि आप इसे अच्छी तरह से समझ सकें, ठीक है। ये पहला हमारा जो पार्ट है इस वीडियो का, रोगों से प्रभावित होने वाले अंग, इसका इसमें जो पहला पॉइंट है निमोनिया, ट्यूबरकुलोसिस, क्षय रोग या टीबी, टीबी से कौन सा अंग प्रभावित होता है? हमारा फेफड़ा। ब्रोंकाइटिस, कुकुर खांसी एवं दमा से हमारा फेफड़ा प्रभावित होता है। हैजा, टाइफाइड, पेचिश, डायरिया से हमारा आंत प्रभावित होता है। पोलियो, रेबीज, मिर्गी, टिटनेस से हमारा तंत्रिका तंत्र प्रभावित होता है। अस्कर्विया, पायरिया से हमारे मसूड़े प्रभावित होते हैं। हेपाटाइटिस, पीलिया से हमारा यकृत प्रभावित होता है। कोढ़ से हमारा तंत्रिका तंत्र प्रभावित होता है। प्लेग से हमारा लाल रक्त कणिकाएं प्रभावित होती हैं। मलेरिया से हमारा लाल रक्त कणिकाओं के साथ साथ तिल्ली प्रभावित होती है। मधुमेह, डायबिटीज या शुगर से हमारा अग्नाशय प्रभावित होता है। ग्वाइटर एवं घेंघा से थायराइड ग्रंथि या गला प्रभावित होता है। ट्रोकोमा, ग्लूकोमा, मायोपिया एवं रोहा से हमारी आंखें प्रभावित होती हैं। एड्स से प्रतिरक्षा तंत्र प्रभावित होता है और चेचक से हमारा संपूर्ण शरीर, चेचक से हमारा संपूर्ण शरीर प्रभावित हो जाता है। उसी की श्रृंखला में जब हम आगे बढ़ते हैं तो हमारा इन्फ्लुएंजा, इन्फ्लुएंजा से हमारी श्वास नली प्रभावित हो जाती है। खसरा, खसरा संपूर्ण शरीर इससे प्रभावित हो जाता है। डिप्थीरिया एवं अस्थमा, अस्थमा से हमारा श्वास नली प्रभावित होता है। मोनंजाइटिस से हमारा मस्तिष्क प्रभावित होता है। मोनंजाइटिस जो है वह एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है, तो मोनंजाइटिस आप ध्यान रखिएगा कि मोनंजाइटिस से हमेशा हमारा मस्तिष्क प्रभावित होता है। हर्पीस, हर्पीस से हमारा त्वचा प्रभावित होता है। और अंत में आता है हमारा कालाजार, जिसे, जिससे अस्थि मज्जा प्रभावित होता है। अस्थि मज्जा को हम बोन मैरो कहते हैं। इस वीडियो के हम दूसरे पार्ट में चलते हैं, प्रमुख रोग एवं उससे संबंधित टीके। ठीक है, दूसरा पार्ट है जो हमारा प्रमुख रोग एवं उससे संबंधित टीके। टीबी के लिए हमारा बीसीजी का टीका लगाया जाता है। डिप्थीरिया एवं टिटनेस के लिए डीपीटी का टीका लगाया जाता है। काली एवं कुकुर खांसी के लिए डीपीटी का टीका लगता है। पोलियो के लिए हमारा पोलियो का टीका लगाया जाता है। मम्प्स खसरा के लिए मम्प्स Vaccine नामक टीका लगाया जाता है। टाइफाइड के लिए टीएबी नामक टीका लगाया जाता है। छोटी माता के लिए रूबेला Vaccine और जर्मन खसरा के लिए भी रूबेला Vaccine लगाया जाता है। यहाँ के तीसरे पार्ट से जब हम आगे बढ़ते हैं तो वह है हमारा जीवधारियों से के वैज्ञानिक नाम। ठीक है, जीवधारियों के वैज्ञानिक नाम में सबसे पहला हमारा पॉइंट है हमारा मनुष्य। मनुष्य को होमोसेपियंस कहते हैं। मेढक को हम राना टिरिना कहते हैं। बिल्ली के, बिल्ली को हम फेलिस डोमेस्टिका कहते हैं। कुत्ता को हम कैनिस फैमिलियरिस कहते हैं। गाय को बोस इंडिकस कहते हैं। मक्खी को मूसा डोमेस्टिका कहते हैं। आम को मैग्नीफेरा इंडिका कहते हैं। धान को ओरिजा सैटिवा कहते हैं। गेहूं को टिटिकम एस्टिवम कहते हैं। मटर को पीसम सैटिवम कहते हैं। चना को सीजर एरेंटिनम कहते हैं। और उसी के साथ अंतिम पॉइंट पे जो हमारा आता है वो हमारा सरसों, जिसे हम मुस्टर्ड कहते हैं। सरसों का जो वैज्ञानिक नाम है हमारा ब्रैसिका कंपेस्ट्रिस। ठीक है, सरसों का जो वैज्ञानिक नाम है हमारा ब्रैसिका कंपेस्ट्रिस। उसके बाद जो हमारा अंतिम और चौथे पॉइंट, चौथे पार्ट में जो है हमारा कुछ सामान्य पदार्थों के pH मान। pH मान जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा कि शुद्ध जल का pH मान सात होता है, सिरका का pH मान 2.4 होता है और शराब का pH मान 2.8 होता है, दूध का pH मान 6.4 होता है, समुद्री जल का pH मान 8.4 होता है, लार का pH मान 6.5 होता है, मूत्र का pH मान 6 होता है, रक्त का pH मान 7.4 होता है, नींबू का pH मान 2.2 होता है, कॉफ़ी का pH मान 4.5 से 5.5 के बीच में होता है, बियर का जो होता है 4.0 से 5.0 के बीच में होता है। टोमेटो जूस है उसका pH मान 4.5 से लेकर 5.5 तक होता है। तो यह जो वीडियो पूरा साइंस पे जो बेस्ड है, उम्मीद है कि यह आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। एक दो बार आप इसको देखिएगा। जितनी भी चीज़ें आपको बोर्ड पे यहाँ पर दर्शाई गई है यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। एक दो बार आप इस वीडियो को देखिएगा और मुझे पूरा उम्मीद है कि एक दो बार आप देखेंगे तो ये पूरा वीडियो आपके दिमाग में होगा। तो यह जो पूरा वीडियो है, यह विज्ञान पे जो बेस्ड ये वीडियो है, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है परीक्षा के दृष्टिकोण से। आप इस वीडियो को एक या दो बार जरूर देखिएगा कि भी चीज़ें यहाँ दर्शाई गई हैं, यह एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इसे आप एक दो बार देखिएगा, बिना स्किप किए देखिएगा इस पूरे वीडियो को। और एक दो बार इसे जब आप देख लेंगे तो पूरा वीडियो का जो कॉन्सेप्ट है, पूरे वीडियो में जो हमने बताने की कोशिश किया पूरे आपके दिमाग में होगा और आप इसे अच्छी तरह से समझ भी जाएंगे। अगर मेरा यह वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, इसी उम्मीद के साथ कि आपको यह हमारा वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा। जय हिंद।